दोस्तों मैं आपको आज सिखाऊंगा Easy Pay से Move to Bank कैसे किया जाता है और Move to Bank में Account Add कैसे किया जाता है जैसा कि आपको पता है Easy Pay में दो तरीके की Move to Bank की Facility होती है एक Mobile Application पे जो एक का नाम है वो Move to Bank के नाम से जाना जाता है जो की ये है और दूसरा Move to Bank जाना जाता है New Payout के नाम पे ये इस जहां पे Move to Bank लिखा हुआ है इस Move to Bank में एक Account Add हो सकता है और ये New Payout के माधियम से जो Move to Bank होता है उसमें आप 5 Bank Account Add कर सकते हैं ध्यान देनी वाली बात ये है कि ये जो Move to Bank से जो आप Move to Bank करते हैं ये Chargeable होता है जो कि किसी भी transaction का 10 रुपय चार्ज लगता है और New Payout के दोवारा जो भी आप Move to Bank करते हैं इस पे दीन का पहला Move to Bank फ्री होता है और दूसरा जो है से जो चार्ज लगना चालू हो जाता है जो कि 10 रुपया होता है EG Pay ने अपने आप में आप लोगों के लिए एक commitment किया था हमेशा की तरह कि हम Move to Bank फ्री देंगे और EG Pay आपके पैसे की कदर करना जानता है इसलिए EG Pay ने Move to Bank आपको फ्री दिया है दीन का पहला कुछी रिटेलर ऐसे होते हैं जो कि दीन में कई बार Move to Bank करते हैं मेरा उनसे विशेस आगरह है कि अपने पैसे को बचाएं और एक बार Move to Bank करें जब भी आपको जूरत है एक बार Move to Bank करें जिसका आपको चार्ज भी नहीं लगेगा ज्यादा जूरुरी हो तो आप कर सकते हैं आप उसका चार्ज भी पे कर सकते हैं तो हमेंसा ध्यान दे कि New Payout के माध्यम से जो Move to Bank होता है वो Move to Bank दीन का पहला बिलकुल मुफ्त होता है और Move to Bank के नाम से जो Move to Bank होता है वो चार्जबल होता है तो आपको मैं सिखाता हूँ Move to Bank में दोनों में आप एकाउंट कैसे एड़ कर सकते हैं तो सबसे पहले हम Move to Bank के नाम पे जाते हैं यह मैं Move to Bank पे क्लिक किया यहाँ पे टर्नमेंट कंडिशन आया उसको सेलेक्ट किया अब मैं यहाँ पे अपना नाम लिखा यहाँ दो डेट ऑफ बर्त देना है आप अपना डेट ऑफ बर्त दे सकते हैं यहाँ पे अपना नाम लिख दिया नाम आपका हुआ राधे राधे कुमार वो लिखा इसके बाद हमने बैंक सेलेक्ट किया हमारा बैंक है इंडसिंड बैंक सेलेक्ट किया यहां पर अपना एकाउंट नमबर लिखा सेविंग एकाउंट है या करेंट एकाउंट है मेरा तो सेविंग है भाई तो हमने वो लिखा आपका यही करेंट है तो आप करेंट भी दे सकते हैं ब्रांच एड्रेस जो है यह ऑप्सनल है इससे देने की ज़रुब नहीं है यदि है तो आप दे सकते हैं उसके बाद यह आई एक्सेप्ट और यह प्रोसेस रिक्वेस्ट को हमने दे दिया अब देखिए यह मूफ टू बैंक जो है हमारा बैंक कंपनी के पास रिक्वेस्ट चला गया बैंक के वाइसी इस प्रोसेस एड़ एड्मिन कुछ देर के बा यहां सबसे पहले से मेरा एकाउंट एड्ड है मैं दूसरा एकाउंट एड्ड करता हूं तो यह एड्ड बैंक वाले ऑफ्सन पर गया अब सेलेक्ट बैंक पर गया मेरा इंडस्रिन बैंक का एकाउंट है मैं इंडस्रिन बैंक को सेलेक्ट किया यहां पर अपना नाम दिया यहां एकाउंट नमबर दिया ध्यान दीजिएगा बैंक सेलेक्ट करने के साथ ही आई एफसी कोड आटोमेटिक आता है आप इसको रीनेम नहीं करेंगे यह आटोमेटिक आई एफसी कोड है और आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है तो पैसा आपके एकाउंट में ही जाएगा अब इतना करने के बाद इसे एड़ बैंक कर दिया किलिक किया जिस एकाउंट में हमें पैसा लेना है धेयान से जिस पे लेना है उसे ही सेलेक्ट करूँगा मैं जिसे मेरा और लेडी यह इंड़स्टिन बैंक मैंने इसको सेलेक्ट किया अब देखिए मेरा वालेट करके दिखाऊंगा पहला और दूसरा भी करूंगा यह एक सो रुपए में किया इसे सब्मिट रिक्वेस्ट डाला और यह पैसा हमारे एकाउंट में चला गया अब मैं वालेट हिस्ट्री एक बार चेक कर लो अपना बैलेंस यह देखिए चार सो चोहत्तर रुपए 477 पैसे ह हमारा पैसा हमारे बैंक एकाउंट में आ गया अब मैं आपको दिखाऊंगा दूसरा तो फिर से में न्यू पैयाउट पे किलिक किया फिर मैंने अपने उसी बैंक एकाउंट में को सेलेक्ट किया और फिर से में 100 रुपए कर ट्राजिक्शन किया यहां देएगा 474 पे कटे तो आपको मैंने कहा था कि दीन का पहला ट्राजेक्शन जो है मूफ टू बैंक का वो बिल्कुल फिरी है और दूसरा हम करते हैं तो दस रुपए चार्जेस है उसी तरीके से अब मैं देखता हूं कि कंपनी ने हमारा जो बैंक एकाउंट जो मैंने दिया था उसे एप्रूब किया है कि नहीं किया है, तो मैं देख रहा हूँ जैसा कि एक बार मैं कलिक किया मूफ टू बैंक पर, जी हां यहां भी हमारा एकाउंट एप्रूब हो चुका है मैं यहां से भी ट्रांजेक्शन करके देखता हूं, 3064 रुपया 47 पैसा हमारे बैलेस है, मैं फिर seven move to bank की service है मैं अभी रात के दो बच के पस्पन मिनिट में ये वीडियो बना रहा हूँ और ये रात के दो बच के पस्पन मिनिट में भी move to bank काम कर रहा है तो मैंने बताया था कि दो सो चौवन रुपए 47 पैसे बचे मतलब 110 रुपए फिर कटे क्योंकि move to bank ये वाला जैसा कि मैंने कहा था कि ये वाला chargeable है कोई भी आप transaction करेंगे तो वो chargeable होगा और new payout से जो move to bank करेंगे वो दीन का पहला free और दूसरा से charge लगता है तो आज का हमारा training वीडियो move to bank पे था हमने आपको move to bank के लिए training दिया धन्यवाद फिर मिलेंगे अग कि यू